हेलो दोस्तों कैसे आप सभी दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले एक प्रॉब्लम के बारे में जिसका नाम है minimum depth of a binary tree तो basically problem का description हम समझेंगे पहले problem को समझेंगे हम की problem कहना का चारी है problem में हमें है क्या given क्या क्या चीज़े हैं और हमें क्या found out करना है मतलब पूरा basic structure problem का description समझेंगे उसके बाद हम समझेंगे कि कैसे approach करना इसके solution की तरह मतलब how do we approach to solve this particular problem and in the last I will show you the CPP as well as Java solution ठीक है तो last में मैं आपको CPP और Java solution भी देने वाला हो इस problem से related ठीक है तो वीडियो में आगे बने रही क्योंकि काफी जाता important problem है यह और काफी जाता पूछी भी जाती है होती है एक left child और एक right child तो दो चाल्ड जिसके होते हैं उसको हम binary tree बोलते हैं ठीक है at most two child ठीक है it can also be zero और one and at most it will be two मतलब दो से ज्यादा चाल्ड नहीं होंगा binary tree के ठीक है तो एक और दो इस से ज्यादा चाल्ड नहीं हो सकते तो यह हो गया binary tree अब basically हमें करना क्या है तो हमें minimum depth ने depth of binary tree क्या होती है ठीक है depth पर discussion करते हैं तो basically root node of a tree हर जो भी tree होती है उसकी एक root node होती है तो root node से किसी भी leaf node तक जाने के लिए जो आपकी nodes आप traverse कर रहे हैं उसको हम बोलते हैं depth तो particular tree के अगर हम बात करें तो हम root node क्या है इसकी 3 तो 3 से हम 9 पर जा रहे हैं तो basically हमने कितनी node traverse करी 2 तो depth of this particular जो आपका path है ठीक है इस path की जो आपकी depth होई वह ही 2 ठीक है और उसके बाद अगर आप इस node से इस leaf node पर जा रहे हैं इस path को आप traverse कर रहे हैं तो आपका हुआ 1 2 & 3 ठीक है तो यह हो गया 3 और same अगर आप इस root node से 2 और 3 तो इस leaf node की depth क्या होई 3 तो जैसा आप देख सकते हैं कि 2 उसके बाद 3 और उसके बाद 3 तो यहां पर minimum जो depth है वो है यह 2 ठीक है तो आपका minimum depth of this particular binary tree will be 2 ठीक है तो आपको समझ में आया होगा problem की basically problem क्या है हमें binary tree given होगा उसमें हमें minimum depth निकाल लिए है उस particular given binary tree की अब यह approach हम करेंगे कैसे ठीक है तो यह भी बात है अब इसको solve करने के भी कुछ तरीके होते हैं problem तो आए होग आपको यह समझ में आ गया होगी पूरे clear हो गया होगा कि हमें करना क्या है हमें हर traverse करकर अपने tree को traverse करकर हर leaf node तक की depth निकाल लिए और उस depth में से जो भी minimum होगा वह हमें print करा दे ठीक है तो यह आपकी problem होगे अब इस चीज को approach कैसे करना है उस पर बात कर तो कुछ तरीके क्या हो सकते हैं देखिए सबसे पहले ट्रेवर्सल बेसिकली हम कर क्या रहे हैं हम tree को traverse कर रहे हैं तो approach हो सकती है traversal it can be in order traversal ठीक है in order traversal हो सकता है आपका pre order traversal हो सकता है आपका post order traversal हो सकता है तो traversal अगर आप जो tree का traverse करेंगे उसको तो उसमें भी कुछ modification होंगे डारेक्ट आप traversal करकर नहीं कर सकते तो वह भी मैं आपको बताऊंगा तो basically आप traversal करकर इसको कर सकते हैं तो मैं आपको एक जो है एक approach दूँगा like I will show you the in order traversal approach और बाकी सब में same modification करने आप बाकी सबको like उसको convert कर देंगे आप pre में या post में तो same approach होने वाली है उसमें कोई भी difference नहीं होगा बस traversal करने का तरीका अलग हो जाएगा तो यही बात है कि आपके पास कई सारे तरीके हैं ट्रेवर्सल करने के ट्रीक तो बेसिक आपको traversal करना है क्योंकि हमें हर एक path को traverse करते हुए जाना है ठीक है बैसिक काम हमें यहीं करना है अब एक तरीका हो सकता है कि आप use कर लें DFS आप use कर लें BFS क्योंकि आप breath first search करने depth path search, आपको search करना है, तो searching में भी क्या होता है, basically आप searching में भी traversal ही तो करते हैं, तो आप traversal कर सकते हैं, तो and BFS और DFS आप use करेंगे, तो it can be a little more complicated, because आपको DFS और BFS implement करना पड़ेगा, तो rather than using this approach, we are going to use this approach, because it is very much simple and very much easy to understand, तो हम इस approach को यूज़ करना है, same approach है, अगर आपको BFS और DFS से इसको solve करना है, तो वो भी आप कर सकते हैं, बहुत असानी से, जैसे हम in order traversal करकर इसको solve करने वाले हैं, same आप pre-order और post-order का use करकर कर सकते हैं, और same आप DFS और BFS का use करकर कर सकते हैं, तो बस थोड़े बहुत traversal करने का तरीका change होगा, बाकी सब कुछ same रहने वालाएं, अब देखते हैं कि यह हम काम करेंगे कैसे, तो let's say, कि मैं अपनी root note पर आया, फिर मैं in order traversal है, तो सबसे पहले मैं left child में जाऊंगा, तो left child तो कुछ है नहीं, तो मैं चेक करूँगा, हर node पर मुझे पहली बात तो यह चेक करना कि वो leaf node है या नहीं है, तो leaf node की property क्या होती है basically, कि उसके दोनों child जो है, वो null होते हैं, हर leaf node के दोनों child नल होंगे आपको, यह एक property होती है, हर एक leaf node है, तो while traversing the nodes, I will going to search, I will going to check, कि उसके दोनों जो left child और right child हो null है, तो सबसे पहले मैं जब इस node पर आऊँगा, अपनी three वाली node पर तो मैं चेक करूँगा, क्या इसका left child और right child null है, तो of course, इसका left child और right child दोनों में से कोई भी null नहीं है, तो मैं left child में आऊँगा, फिर मैं इस ninth node को चेक करूँगा, क्या इसका left child और right child null है, जी हाँ, इसका left child और right child null है, तो basically इस path को, मेरे को 9 तक आने में, मैं एक length variable ले लूँगा, तो इस path तक आने में, मुझे कितना nodes को traverse करना पड़ा, तो basically 1 और 2, तो इसको मैं जो अपना एक variable डिक्लेर रहूँगा, जो की होगा min, तो उस min में, मैं अपना store करने वाला हूँ, जो भी मेरी minimum depth चल रही है, तो initially, इसको हम max या infinity से initialize कर देंगे, basically integer max से initialize करेंगे, प्रोग्राइमिंग में, तो infinity से initialize कर देंगे, तो मैं चेक करूँगा, जो मेरा 2 है, वो infinity से छोटा है, तो जी हाँ, छोटा है, तो infinity को हटा कर मैं उसमें 2 लिख दूँगा, ठीक है, अब अगली बार मैं अगले उसमें जाओंगा, तो फिर इसका left और right child तो है नहीं, तो मैं अपनी node के, जो है, वो right child की तरफ move करूँ, ठीक है, आप right child की तरफ देखूँगा, right child, इसका left child, इसका right child null है, जी नहीं, तो फिर मैं इसके left child में चलाएं, फिर left child में देखूँगा, इसका left child null है, that means, ये null है, तो ये leave node, तो मैंने कितने node traverse करी, 1, 2, और 3, तो इसका जो depth होई, वो होई 3, तो मैं चेक करूँगा, क्या मेरा minimum variable मेरी इस node से बड़ा है, तो जी नहीं, ये 3 है, ये 2 है, तो मेरा minimum जो है, तो मैं इसको change नहीं करूँगा, ठीक है, अब same फर मैं इसमें root पर जाऊंगा, और उसके right child की तरफ move करूँगा, right child में देखूँगा, फिर से ये मेरे को leaf node मिल गई, और जो मेरा depth आई है, वो actually 3 आई है, ठीक है, तो फिर मैं चेक करूँगा, क्या 3 जो है, वो मेरा 2 से बड़ा है, तो ज मेरा tree traversal, जो है, वो complete हो चुका, मैंने tree को पूरा traverse कर लिया, पूरा tree को check out कर लिया, सारी node पर जाकर देख लिया, तो अब मेरा minimum variable में क्या रह गया, minimum variable में रह गया 2, so I will return the result as 2, which is the actual result, ठीक है, तो आहोब आपको ये चीज समझ में आई, अब same आप काम कर सकते है, preorder traversal, like सबसे पहले ये check करें कि null है या नहीं, null है या नहीं, इस तरीके से, और in order में आप left में जा रहे थे, और post order में आप सबसे पहले left और right चेक करेंगे, उसके बाद last में ये के check कर, ठीक है, तो क्योंकि हम simply, basically order हम check कर रहे है, nodes का, तो it is not depend on traversal, कि आप पहले in order यूज करें, preorder वो आपके उपर, आप कौन से यूज करना चाते हैं, ठीक है, तो approach तो सबकी same रहने वाली है, बस node का जैसे पहले हम process करते है, in order, preorder में सबसे पहले process करते है, in order में middle में करते है, और post में last में करते है, तो बस processing करने के, जो है, वो steps change हो जाएंगे, बागी सब कुछ same रहने ठीक है, अब इसमें condition ये भी है, कि let's say कि आपका tree ही null है, ठीक है, आपका tree जो है, वो null है, तो आप इस case में क्या कर सकते हैं, आप ये last में ये check भी कर लें, कि जो आपका minimum variable है, अगर वो int max ही रहता है, मतलब infinity ही रहता है, उसको छोटा नहीं मिला, तो infinity की जगा आप उसमें zero print कराएं, तो ठीक है, वो तो आप simple जब return करवा रहे होंगे, तभी आप check कर सकते हैं, कि अगर वो infinity है, तो zero return कराएं, और अगर infinity नहीं है, कोई एक number है, तो इस number को return कराएं, ठीक है, तो I hope आपको ये problem समझ में है होगी, इसकी approach समझ में है होगी, तो let's move on to the solution of this problem, so that it will easy to you to understand the problem, ठीक है, तो solution की तरह बढ़ते हैं, तो basic आपका ये solution है, इसका, java solution आपको सामने दीख रहा है, तो मैंने क्या करा है, मैंने integer का एक variable ले लिया है, minimum, ठीक है, जो कि आपका minimum store करने वाला है, जब भी मेरा ये function call होगा, minimum depth, with the help of tree root, जो में को root node मिली है, तो मैं उसमें maximum value integer की store करा दोगा, ठीक है, तो उसके बाद मैं call करूँगा in order function root, और ये जो one मैंने करा है, one जो है, वो मेरी length of the node है, ठीक है, basically depth of the tree है, ठीक है, तो initially, जब मैं root node पर होगा, तो वो one होगी, अब उसके बाद, जब in order traversal call होगा, ठीक है, in order traversal call होगा, तो length और tree node दोनों की, मैं check करूँगा कि अगर मेरा root जो है, वो null है, तो मैं return कर जाऊँगा simply, कुछ भी काम मेरे को करना नहीं है, अगर root null है तो, और बाकी मैं in order में root के left में जाऊँगा, और उसके बाद length को plus one कर दूँगा, क्योंकि एक node मैंने, एक node जो मैंने traverse कर लिए, ठीक है, और उसके के साथ minimum को update कर देना, और same, फिर right child के लिए call कर लेना, with length plus one, ठीक है, तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी, same, आप अगर pre-order करेंगे, तो ये जो processing है, वो आप पहले कर देंगे, आप post-order करना चाहरा है, तो इस processing को इन दोनों left और right child के बाद कर ले, ठीक है, तो I hope इसको initialize कर दिया, उसके बाद in order traversal call कर आए, और अगर null pointer है, तो return, और बना left child को call, और left और right child दोनों null pointer है, तो फिर minimum को update बना right child को call, ठीक है, और उसके बाद return करते समय, ये वर चक करना है, कि minimum, जो है, वो आपका int max अगर नहीं है, तो minimum return कर दो, और अगर int max है, तो उसको 0 आपको ये चीज़ समझ माई होगी, पूरी जो minimum depth of a binary problem थी, वो आपको clear cut समझ माई होगी, कि basic operation क्या है, basic problem क्या है, अप्रोच क्या है, तो अगर आप को वीडियो अच्छे लगी, तो इसे like कीज़े, अपने दोस्तों से share कीज़े, comment मुझे बताईए, अगर आप इसमें मुझे डिर्डेमर एकोट, बाइ